Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum sixth class. I hope you all are doing good. So students आज unit number seven solutions and suspension का आज जो हम टॉपिक करेंगे वो है सोल्यूशन। सो सोल्यूशन की बेसिक डेफिनेशन तो मैंने आपको बेसिक फैक्ट्स पे जब हमने स्टडी किया था प्रीवियस लेक्चर में उसको मैं आप, आपको मैंने बताया था कि सोल्यूशन होमोजेनस मिक्सचर को कहते हैं। जब भी सब्सटेंसेस को हम ऐड करते हैं और उसका जो होमोजेनस मिक्सचर बनता है उसको हम सोल्यूशन कहते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास एक बीकर है, ग्लास या कंटेनर कुछ भी ले लें, उसमें ये स्टिरर रखा हुआ है और ये जो ब्लू कलर का आपको नज़र आ रहा है, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास सॉल्ट प्लस वाटर का मिक्सचर है। अब इस सॉल्ट प्लस वाटर को जो हम यहाँ पे इसमें हमने ऐड किया और स्टिरर से जब इसको मिक्स करेंगे तो सॉल्ट डिज़ोल्व हो जाएगा वाटर में और ये जो हमारे पास रिजल्टिंग जो चीज़ आएगी उसको हम कहते हैं सोल्यूशन। सॉल्ट की जगह कोई भी चीज़ और हो सकती है, ज़रूरी नहीं सॉल्ट सॉल्ट के अलावा कोई भी सब्सटेंस हो सकता है जो इसमें वाटर में मिक्स करें तो सोल्यूशन बनता है। और वो सब्सटेंस जो कि डिज़ोल्व हो जाए इन वाटर, यहाँ पे ये जो सॉल्ट है ये वाटर में डिज़ोल्व हो रहा है तो इसको हम सल्यूट कहते हैं। और वाटर यहाँ पे क्या कर रहा है, सॉल्ट को अपने अंदर डिज़ोल्व कर रहा है, तो यहाँ पे वाटर जो है सॉल्वेंट है। तो सल्यूट बेसिकली उस चीज़ को कहते हैं जो डिज़ोल्व होती है सॉल्वेंट में, और सॉल्वेंट वो चीज़ है जो कि सल्यूट को अपने अंदर डिज़ोल्व कर ले। तो सल्यूट के हमारे पास डिफरेंट एग्जांपल्स हैं। यहाँ पे हमने जो एग्जांपल है ये सॉल्ट है, सॉल्ट की जगह शुगर भी हो सकती है या कोई भी और सब्सटेंस या डिफरेंट किस्म के सॉल्ट्स कुछ भी हो सकते हैं। ओशियंस जिसमें मोस्टली वाटर होता है, ये two third of earth surface को कवर करता है। टू बाई थर्ड अर्थ का जो पार्ट है वो ओशियंस से कवर्ड है और ओशियंस में हमारे पास स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशंस मौजूद हैं। इन स्ट्रॉन्ग सॉल्यूशंस में जो सॉल्वेंट है वो वाटर है। वाटर के अंदर मुख्तलिफ़ सब्सटेंसेस डिज़ोल्व हैं, इन सब्सटेंसेस में सॉल्ट्स भी शामिल है और मुख्तलिफ़ चीज़ें शामिल हैं और इन सबको हम सल्यूट कहते हैं। तो सॉल्ट और अदर सब्सटेंसेस जो कि डिज़ोल्व होते हैं इन वाटर, इनका जो सोल्यूशन होता है स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन, वो ओशियंस में प्रेजेंट होता है। इसके अलावा सोल्यूशन दो किस्म के होते हैं, dilute solution and concentrated solution. Dilute solutions कहते हैं वो सोल्यूशंस जिनमें सल्यूट लेस अमाउंट में होता है, इसकी कंसंट्रेशन कम होती है और सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है, मोर मीन्स कि सल्यूट कम मिकदार में प्रेजेंट होता है और सॉल्वेंट ज़्यादा मिकदार में प्रेजेंट होता है। यहाँ पे अब सल्यूट और सॉल्वेंट कुछ भी हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल जब बारिश होती है तो उसमें रेन वाटर, उसमें वाटर की कंसंट्रेशन ज़्यादा होती है, पानी ज़्यादा होता है, जबकि उसके अलावा जो बाकी सॉल्ट्स वगैरह होते हैं वो उसमें उसके अमाउंट जो होती है सॉल्ट्स की कम होती है बारिश के पानी में, तो वो डाइल्यूट होता है। इसके अलावा डाइल्यूट सोल्यूशन को हम वीक सोल्यूशन भी कहते हैं, इसलिए क्योंकि इसमें सल्यूट कम होता है। इसके ऑपोजिट कंसनट्रेटेड सोल्यूशन वो होते हैं जिसमें सल्यूट ज़्यादा मिकदार में हो और सॉल्वेंट कम मिकदार में होता है। फॉर एग्जांपल बारिश की ही एग्जांपल ले लेते हैं कि बारिश का जब पानी जब बारिश होती है तो उसका पानी लेक्स वगैरह रिवर्स में जब मिक्स होता है और बहुत टाइम गुजरने के बाद डिफरेंट सॉल्ट्स वगैरह और मुख्तलिफ़ सब्सटेंसेस उस बारिश के पानी में ऐड होती हैं तो उससे क्या होता है? सल्यूट्स जो कि सॉल्ट वगैरह या मुख्तलिफ़ सब्सटेंसेस उसकी कंसनट्रेशन बारिश के पानी में ज़्यादा हो जाती है, जबकि सॉल्वेंट जो वाटर है वो कम मिकदार में प्रेजेंट होता है तो वो जो सोल्यूशन बनता है वो कंसनट्रेटेड सोल्यूशन है। तो इससे में, इन दोनों में सोल्यूशंस में डिफरेंस यही है कि सल्यूट की कंसनट्रेशन कम और सॉल्वेंट की ज़्यादा हो तो वो डाइल्यूट सोल्यूशन होता है या वीक सोल्यूशन और कंसनट्रेटेड सोल्यूशन वो जिसमें सल्यूट ज़्यादा मिकदार में होता है सॉल्वेंट कम मिकदार में होता है, उसको कंसनट्रेटेड सोल्यूशन कहते हैं या फिर स्ट्रॉन्ग सोल्यूशन कहते हैं। There are many solids बहुत से ऐसे सॉलिड्स हैं जो कि कुछ लिक्विड्स में तो डिज़ोल्व हो जाते हैं। लिक्विड्स की बहुत सारी एग्जांपल उसमें एक एग्जांपल हम जो अभी तक स्टडी करें वो वाटर है। वाटर लिक्विड है, इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म के लिक्विड्स होते हैं। तो बहुत से ऐसे सॉलिड हैं जो कि कुछ लिक्विड्स में तो डिज़ोल्व हो जाते हैं, जबकि बाकी लिक्विड्स में वो डिज़ोल्व नहीं हो पाते। और इसमें से भी कुछ ऐसी एग्जांपल्स होती हैं कि जब सॉलिड हम लिक्विड में डिज़ोल्व कर लेते हैं तो कोई केमिकल चेंज नहीं होता। मीन्स यहाँ पे सॉलिड जो है वो सल्यूट के तौर पे एक्ट कर रहा है और लिक्विड जो होगा वो सॉल्वेंट में की तरह एक्ट कर रहा है। तो इस कुछ ऐसे केसेस होते हैं जिसमें कोई केमिकल चेंज नहीं होता और सॉलिड जो कि इस लिक्विड में डिज़ोल्व करते हैं वो स्टिल वहाँ पे मौजूद होता है और उसको हम टेस्ट करके भी पता लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल शुगर या सॉल्ट सोल्यूशन की केस में लाइक अगर सॉल्ट या शुगर हमने वाटर में डिज़ोल्व की, उसका सोल्यूशन प्रिपेयर किया तो उसको हम टेस्ट कर सकते हैं। शुगर या सॉल्ट की प्रेजेंस को उसको हम टेस्ट करते हैं तो उससे पता चलता है कि सल्यूट मीन्स के सॉल्ट या शुगर जो इसको हम सल्यूट कह रहे हैं वो वाटर में प्रेजेंट है। इसके अलावा फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम हंड्रेड ग्राम कोई भी सॉल्वेंट लेते हैं और इसमें टेन ग्राम सल्यूट डिज़ोल्व करते हैं तो रिजल्टिंग जो सोल्यूशन बनता है उसका वेट होता है one ten gram. It means कि इसमें सोल्यूट प्रेजेंट है, क्योंकि और ओरिजिनल जो सॉल्वेंट था उसकी जो कंसनट्रेशन थी या उसकी जो उसका जो वेट था वो हंड्रेड ग्राम था। अभी वन टेन ग्राम हो गया। It means कि इसमें हमने सल्यूट ऐड किया और वो इसमें प्रेजेंट है, इसलिए इसका वेट इंक्रीज़ हो गया है। अब वो सॉलिड्स कुछ ऐसे सॉलिड होते होते हैं जो कि इनसॉल्युबल होते हैं कुछ पर्टिकुलर सॉल्वेंट्स में। लाइक बहुत सी ऐसे सॉलिड हैं जो कि वाटर में नहीं डिज़ोल्व होते तो उनको हम कहते हैं इनसॉल्युबल। अगर कोई सॉलिड वाटर में नहीं डिज़ोल्व हो रहा तो उसको हम कहते हैं they are insoluble in water. और अगर किसी और में लिक्विड में डिज़ोल्व हो रहा है तो हम कहेंगे it is soluble in that liquid. So आज का आपका होमवर्क है read the topic solution on page sixty eight to sixty nine of your text book. See you next time. अल्लाह हाफिज़।